जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। तो आज हम लोग इसमें बात करने वाले हैं हिंदी के चैप्टर थर्ड, क्योंकि हमने दो चैप्टर ऑलरेडी बातचीत और उसने कहा था कंप्लीट कर लिया है। इसमें हम बात करेंगे सम्पूर्ण क्रांति के पूरे के पूरे वन शॉट वीडियो का, उसके समरी का। इससे ज्यादा क्वेश्चन आपका एक भी नहीं आ सकता है, क्योंकि देखिए एग्जाम में आपका, आपका समरी भी आता है, आपको मालूम होगा, आपका समरी भी आता है, ऑब्जेक्टिव भी आता है, क्वेश्चन आंसर भी आता है। तो ये तीन चीजें यदि आप कर लेते हैं तो आपके लिए कोई भी चैप्टर लिखना आसान हो जाएगा। थोड़ा सा चीजों को और आसान बनाने के लिए हमने इसमें लिया है वही इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड होता है, ठीक है ना। आइए हम लोग बात करते हैं, आइए हम लोग बात करते हैं एकदम स्टार्टिंग से, स्टार्टिंग से कि आखिर ये होता क्या है, आखिर ये होता क्या है, कैसे समरी लिख सकते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन-कौन होता है, समझिएगा। सबसे पहले संपूर्ण क्रांति के अगर लेखक का बात किया जाए तो संपूर्ण क्रांति के लेखक कौन है जी? जयप्रकाश नारायण। कौन है? जयप्रकाश नारायण। आपको एकदम रट लेना है सभी राइटर का नाम, हमने उसमें एक वीडियो भी बना दिया है, सभी राइटर का नाम, उनका जन्म, उनका मृत्यु, साथ ही साथ चैप्टर का नाम, तो वो वीडियो जरूर आप सभी लोग मेरे प्यारे साथी देख लीजिएगा। संपूर्ण क्रांति के लेखक कौन है? जयप्रकाश नारायण। संपूर्ण क्रांति भाषण, अगर आपसे पूछे कि संपूर्ण क्रांति है क्या, क्या है जी, तो ये एक भाषण है। क्या है? एक भाषण है, ठीक है ना। एक भाषण है जो बहुत ही मेमोरेबल है, यादगार है। 5 जून 1974 को पटना के अपने ही बिहार पटना के गांधी मैदान में यह भाषण दिया गया था और इस भाषण से बहुत सारे युवाओं में क्रांति आया और यहां से बहुत सारे बदलाव भी देखने को मिल गया, ठीक है ना। तो ये याद रखिएगा, सबसे पहले संपूर्ण क्रांति के लेखक कौन है, कौन है, कौन है? जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण ये भाषण कब दिया था? 5 जून 1974 को दिया था। कहां दिया था? पटना में। कहां? गांधी मैदान में। कौन नहीं जानता है गांधी मैदान का नाम। ये संपूर्ण क्रांति आपका क्या है? ये एक भाषण है, ठीक है ना। अच्छा जी, जयप्रकाश नारायण के जन्म का बात किया जाए तो 11 अक्टूबर 1902, 11 अक्टूबर 1902 को इनका जन्म हुआ था। इनका निधन का बात किया जाए 8 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्यासी, मतलब लगभग अगर कहा जाए तो ये इनका जीवन काल 77 सालों का था, ठीक है ना। 77 इयर्स का इनका पूरा का पूरा लाइफ टाइम है, आप देख सकते हैं। जयप्रकाश नारायण का जन्म स्थान का बात किया जाए तो सिताब दियारा गांव, सिताब दियारा गांव आप सभी को याद रखना होगा, सभी को याद रखना होगा। चलिए, सबसे पहले राइटर कौन है जी? जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण है। दो तरह से संपूर्ण क्रांति किसने लिखा या किसने भाषण दिया? जयप्रकाश नारायण ने। जयप्रकाश नारायण ने कौन सा चैप्टर लिखा?
ऐसे भी तो पूछा जा सकता है सम्पूर्ण क्रांति, ठीक है ना, ठीक है, ओके my dear student. अच्छा जी, जयप्रकाश नारायण का जन्म, इनका मृत्यु, इनका जन्म कहां हुआ था ये भी ध्यान रखना होगा my dear student. एकदम आप लोग ऐसे ही पूरा का पूरा एक नोट्स बना लीजिए और याद कर लीजिए। चलिए जी, जयप्रकाश नारायण के माता जी का नाम फूल रानी, फूल रानी क्योंकि पहले का नाम है इसलिए ऐसा नाम हम लोग के घर भी माता जी का नाम कुछ ऐसा ही होता है, ठीक है ना, क्योंकि नाम पहले का है इसलिए आप सभी लोग याद रखिएगा, याद रखिएगा। इनके माताजी का नाम फूल रानी देवी, जयप्रकाश नारायण के पिताजी का नाम हरसु दयाल, हरसु दयाल। अगर बात इनके शिक्षा का किया जाए तो आरंभिक शिक्षा, आरंभिक घर पर, आरंभिक जो शिक्षा था, जो शुरुआत वाला शिक्षा था, वो उन्होंने अपने घर पर ही प्राप्त किया। आगे की शिक्षा के लिए पटना कॉलेजिएट गए, ठीक है ना, फिर 1922 में शिक्षा प्राप्ति के लिए अमेरिका गए। समझिएगा ये क्या कहा जा रहा है, आरंभिक शिक्षा घर पर, आगे की शिक्षा के लिए पटना कॉलेज, मतलब पटना के कॉलेज में पढ़े। 1922 में यह भी पूछा जा सकता है, मतलब बहुत बड़ा शिक्षा, उच्च शिक्षा के लिए इन्होंने अपना देश छोड़कर कहां गए, ये अमेरिका चले गए। मां के अस्वस्थता के कारण पीएचडी नहीं कर पाए, मतलब भाई इनकी मम्मी का थोड़ा सा अस्वस्थ होने के कारण, समझ ही रहे हैं, माता पिता का अस्वस्थता एक बहुत बड़ा कारण होता है। तो ये समझिएगा कि अपने मां के अस्वस्थता के कारण ये पीएचडी भी नहीं कर पाए थे, लेकिन हाई एजुकेशन के लिए ये कहां गए थे, अमेरिका। अब पटना क्या कॉलेज करने के लिए। आरंभिक शिक्षा जैसे मान लीजिए शुरुआती शिक्षा जैसे वन टू टेंथ का जो शिक्षा होता है इन्होंने अपने घर पर किया। तो यहां तक में कोई परेशानी किसी भी स्टूडेंट को नहीं होना चाहिए। माताजी का नाम फूल रानी, पिताजी का नाम हरसुदयाल। एकदम एक एक चीज को रट जाओ, रट जाओ मेरे डियर स्टूडेंट, मेरे प्यारे साथियों। आइए हम इसके सारांश को देखते हैं और पूरे एनर्जी के साथ देखते हैं। प्रस्तुत पाठ में लोकनायक जयप्रकाश नारायण को क्या कहा जाता है, लोकनायक। लोकनायक किसे कहा जाता है, जयप्रकाश नारायण को। प्रस्तुत पाठ में लोकनायक जयप्रकाश नारायण द्वारा दिए गए ऐतिहासिक भाषण का एक अंग है। सुनिएगा, मतलब ये जो भाषण है ना, ये भाषण उसका अंग है जब उन्होंने 5 जून 1974 को भाषण दिया था, उसी का एक छोटा सा अंग है, ठीक है ना, एक छोटा सा पार्ट है जिसे उन्होंने 5 जून 1974 को दिया था, को पटना के गांधी मैदान में दिया था। याद रखिएगा, 5 जून 1974 को पटना के गांधी, गांधी मैदान में इन्होंने ये दिया था। संपूर्ण भारत स्वतंत्र पुस्तिका के रूप में जनमुक्ति पटना से प्रकाशित है। सुनिएगा, संपूर्ण भारत स्वतंत्र पुस्तिका के रूप में जनमुक्ति पटना से प्रकाशित है। कहां से? पटना से।
कब दिए थे भाषण? 5 जून 1974 को। भाषण को सुनने के लिए लाखों की संख्या में लोग पूरे प्रदेश से आए थे, जिसमें युवाओं का बोलबाला था। पूरे प्रदेश से तो आए थे, लेकिन ज्यादातर उसमें कौन थे जी? युवा थे। युवा शक्ति समझते हैं ना, यंग पावर जब किसी भी काम को करने में लग जाता है तो वो काम अवश्य ही पॉसिबल हो जाता है। तो एक बार फिर से इस चीज को पढ़ते हैं, आराम से इस चीज को समझते हैं, ज्यादा हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। ये जो प्रस्तुत पाठ है ना, ये लोकनायक जयप्रकाश नारायण द्वारा दिया गया ऐतिहासिक भाषण का अंग है, जिसे उन्होंने 5 जून 1974 को पटना के गांधी मैदान में दिया था। अरे बात समझ में ना? और इस भाषण को सुनने के लिए प्रदेश से बहुत सारे लोग आए थे, जिसमें युवाओं का बोलबाला था। ज्यादातर वहां सुनने के लिए कौन आए थे? युवा आए थे। ज्यादातर सुनने के लिए युवा आए थे, युवाओं का बोलबाला था, युवाओं का बोलबाला था। समझिएगा आगे आगे फिर क्या कहा जाए, नारायण जी यानी जयप्रकाश नारायण जी, ठीक है ना, कहते हैं कि अगर दिनकर जी और राम वृक्ष बेनीपुरी जी होते तो उनकी कविता भारत के नवनिर्माण के लिए क्रांति का कार्य करती, लेकिन वह आज हमारे बीच नहीं है। इस भाषण में दो व्यक्तियों का, दो महान व्यक्तियों का नाम लेते हैं, रामधारी सिंह दिनकर और राम वृक्ष बेनीपुरी जी का। ये कहते हैं कि अगर आज वे होते तो उनका जो कविताएं है वो कविता पूरे नवनिर्माण, नया भारत को बनाने के लिए क्रांति का काम करता। लेकिन सबसे दुर्भाग्य का बात यह है कि आज हमारे बीच वो नहीं है, ठीक है ना, आज हमारे बीच वो नहीं है। जयप्रकाश नारायण जी कहते हैं कि जिम्मेवारी मैंने मांग के नहीं लिया, मुझे यह जिम्मेवारी युवा पीढ़ी द्वारा सौंपी गई है। मुझ मैंने मांगा नहीं, बल्कि ये जिम्मेवारी, ये जिम्मेवारी किसने दिया है? युवाओं ने, युवाओं ने दिया है। ये हमें जिम्मेवारी, हमें जिम्मेवारी मैंने मांगा नहीं है, मांगा नहीं। देख रहे कितना शानदार। सबसे पहले दो व्यक्तियों का, दिनकर जी का और राम वृक्ष बेनीपुरी, जो बहुत बड़ा कवि माने जाते हैं, ठीक है, उनको याद करते हुए कहते हैं कि अगर आज वो हमारे बीच होते तो भारत एक नया भारत होता और एक क्रांति का काम करता उनका कविता, ठीक है ना। अच्छा जी, वह कहते हैं कि मैं नाम का नेता नहीं बनूंगा। ये कहते हैं कि मैं नाम का नेता नहीं बनूंगा कि मैं नेता हूं, मैं काम करूंगा, मैं सबकी बात सुनूंगा, लेकिन अंतिम फैसला मेरा होगा। ये होना चाहिए, हर मनुष्य में होना चाहिए। आप नेता हैं, कुछ भी हैं, सुनिए सबका, लेकिन करिए अपने मन। सबका सुनिए, लेकिन जो ज्यादा बेटर लगे वही आपको, वही बातें करें। मैं वो नेता नहीं बनूंगा, मुझे ऐसा नेता बनना है कि मैं सबका सुनूंगा, ठीक है ना, सुनूंगा सबका लेकिन करूंगा अपने मन का। मैं सबकी बात सुनूंगा लेकिन अंतिम फैसला मेरा होगा। आ रहा बात समझ में ना, अंतिम फैसला मेरा होगा।
लेखक ने अपने परिवार की गरीबी के बावजूद अमेरिका में अपने बलबूते पर पढ़ाई की तथा वापस आकर कांग्रेस में शामिल हुए। सुनिएगा, ये कहां गए थे पढ़ने के लिए? आपको पहले ही हमने बता दिया है कहां गए थे, तो ये गए थे अमेरिका में पढ़ने के लिए। अपने बलबूते पर पढ़ाई की, अपने कमा कर वहां पढ़े। इनसे बहुत सारा चीजें हम लोग सीख सकते हैं कि गरीबी हमारे पढ़ाई को रोक नहीं सकता है, ठीक है ना। कुछ दिन हो सकता है कि कुछ दिन हम लोग को ऐसा लगे कि हम नहीं पढ़ सकते हैं, बट ये हमारे पढ़ाई को नहीं रोक सकता है। देखिए क्या कह रहे हैं, लेखक ने अपने परिवार की गरीबी के बावजूद अमेरिका में अपने बलबूते पर पढ़ाई की तथा वापस आकर कांग्रेस में, कहां शामिल हो गए? कांग्रेस में, क्योंकि उस समय कांग्रेस का बोलबाला था। देख रहे हैं ना। अच्छा, जयप्रकाश बाबू से मिल मिलने बहुत सारे नेता आए और सबने उन्हें एक तरफ लोकतंत्र के शिक्षा दी तो दूसरे तरफ लोगों के जुलूस को रोका गया। लेखक कहते हैं कि ऐसे लोगों को शर्म नहीं आती जो एक तरफ लोकतंत्र की बात करते हैं तो दूसरी तरफ लोकतंत्र को अपने पैर, पैरों से कुचलते हैं। मतलब इनको समझिए, इन जब ये आए अमेरिका से तो इनसे मिलने के लिए बहुत सारे नेता आए, लेकिन नेता का कहना क्या था, एक तरफ लोकतंत्र के शिक्षा दी तो दूसरे तरफ लोगों के जुलूस को रोका गया। मतलब एक तरफ इन्होंने शिक्षा दिया लेकिन दूसरे तरफ इनका जो काम था वो बिल्कुल बढ़िया नहीं था। इन्होंने जुलूस को रोका जो नहीं करना चाहिए एक नेता को, ठीक है ना। इसलिए कहते हैं कि ऐसे नेता को शर्म नहीं आती जो एक तरफ लोकतंत्र की बात करते हैं तो दूसरे तरफ लोकतंत्र को अपने पैरों से कुचलने की बात करते हैं। देखिएगा यहां देखिएगा my dear student, फिर क्या कहते हैं, लेखक के कुछ मित्र उनका और इंदिरा गांधी जी का मेल मिलाप करवाना चाहते थे। लेखक कहते हैं कि मेरा इंदिरा जी से व्यक्तिगत झगड़ा नहीं है, बल्कि उनकी गलत नीतियां से मेरा झगड़ा है। मतलब बहुत सारे इनके जो दोस्त थे वो दोस्त क्या चाहते थे कि इंदिरा गांधी और जयप्रकाश नारायण मिल जाए, लेकिन इनको थोड़ा सा उनसे मिलने में प्रॉब्लम था। प्रॉब्लम ये नहीं कि उनसे कोई व्यक्तिगत झगड़ा था, इंडिविजुअल कोई मान लीजिए लड़ाई था, नहीं, उनके गलत नीतियों से इनका क्या था, झगड़ा था। मतलब उस चीज को ये नहीं मानते थे। से मेरा झगड़ा है। लेखक ने कई बार बापू और नेहरू जी की भी आलोचना की। बापू, गांधी जी, और पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव में कि कौन दो नेताओं का आलोचना किया, शिकायत किया, तो बापू और नेहरू जी की भी आलोचना की। लेखक कहते हैं कि आज राजनीति में भ्रष्टाचार बढ़ा है, जिसका प्रमुख कारण चुनाव की चर्चा है। चुनाव की सबसे भ्रष्टाचार बढ़ने का कारण चुनाव की चर्चा है, ठीक है ना, चुनाव की चर्चा। आज के लोकतंत्र में जनता को इतना ही अधिकार है कि वह चुनाव करे, जनता को बस अधिकार है कि वह चुनाव करे। लेकिन चुनाव के बाद क्या होता है?
ठीक है ना। आज भी वही हाल है। चुनाव के बाद क्या होता है, कितना बढ़िया बात इस चैप्टर से हम लोग को, हम लोग we can learn many things from मतलब दिस चैप्टर। हम लोग बहुत सारे चीजों को सीख सकते हैं इस चैप्टर से। आ रहा है बात समझ में ना, आ रहा है बात समझ में ना। जिसका प्रमुख कारण चुनाव की चर्चा है। आज के लोकतंत्र में जनता को इतना ही अधिकार है कि वह चुनाव करे, क्या करे, वह चुनाव करे। लोकतंत्र में चुनाव के बाद अपनी ही प्रतिनिधियों पर जनता का कोई अंकुश नहीं होता है। देख रहे हैं ना कितना अच्छा, लोकतंत्र में चुनाव के बाद अपने ही प्रतिनिधियों पर जनता का कोई अंकुश नहीं होता। मतलब प्रतिनिधि मतलब जिसको चुनते हैं ना, अब क्या नेता बन गए, वो नेता मतलब बहुत बड़ा आदमी बन गए, अब लोग उनसे कुछ सलाह नहीं कर सकते हैं। लोगों का बस उतना ही काम था कि उन्होंने वोट दिया, जिताया, बस उनका काम खत्म। ये इस चैप्टर को अपने भाषा में भी लिख सकते हैं। और याद रखिए चैप्टर वन टू थ्री में से एक का समरी हंड्रेड परसेंट आता ही आता है। पांच नंबर आपका फिक्स है यहां से, समझ गए ना। जनता का कोई अंकुश नहीं होता। लेखक के अनुसार अन्य देशों से में प्रेस तथा पत्रिका प्रतिनिधियों पर अंकुश लगाती है, लेकिन हमारे देश में इसका बहुत अभाव है। देख रहे हैं ना, मतलब ये दूसरे देशों का तुलना कर रहे हैं कि लेखक के अनुसार, यानी जयप्रकाश नारायण कहते हैं कि अन्य देशों में प्रेस तथा पत्रिका, न्यूज़पेपर पत्रिका प्रतिनिधियों पर, प्रतिनिधि का मतलब क्या, जो नेता चुने गए हैं उन पर बहुत सारे अंकुश लगाया जाता है, उन्हें गलत कामों से रोका जाता है। लेकिन हमारे देश में क्या, हमारे देश में तो मीडिया, न्यूज़पेपर सब बिका हुआ है, देख लीजिए उसी वक्त से ये चल रहा है। लेकिन हमारे देश में इसका बहुत अभाव है। जयप्रकाश नारायण जी यह भाषण वाकई एक शानदार भाषण है, मतलब जयप्रकाश जी का ये भाषण वाकई एक शानदार भाषण है, एक बहुत ही शानदार भाषण है जो यादगार भाषण है। इसमें युवाओं को बहुत सारा इन्होंने प्रेरित किया है, युवाओं को आगे लाया है, ठीक है ना। इस भाषण से इतना इंपैक्ट, इतना प्रभाव आया कि बहुत सारे चेंजेज आए, ठीक है ना। तो ये आपको चैप्टर कैसा लगा, ये समरी कैसा लगा, आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा देखकर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा my dear student, आपके कमेंट का हमें इंतजार रहता है, ठीक है। और ये देखकर, एनर्जी देखकर कैसा लगा, एक एक लाइन समझ में आया कि नहीं, प्लीज आप लोग कमेंट करिएगा, ठीक है। इसी जुनून के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।